yakshini ki kahani भाग 6 अंतिम यात्रा और अनंत का साक्षात्कार। मुनि भृगु ने यक्षिणी से प्राप्त अंतिम सत्य का अनुभव किया और शून्यता एवं अनंत शांति की स्थिति को प्राप्त कर लिया था। परंतु एक और अंतिम अध्याय उनके जीवन में बाकी था, जो न केवल उनके बल्कि उनके शिष्यों और मानवता के लिए एक महत्वपूर्ण शिक्षा छोड़ने वाला था। मुनि भृगु की अंतिम शिक्षाएं। अपने अनुभव के बाद मुनि भृगु ने अपने शिष्यों को बुलाया और कहा, अब मैं तुम्हें उस सत्य का अनुभव बताने जा रहा हूँ जिसे न शब्दों में बताया जा सकता है, न किसी पुस्तक में पढ़ा जा सकता है। ये सत्य केवल साधना और आत्मिक प्रयास के माध्यम से अनुभव किया जा सकता है। माया और मोक्ष दोनों ही आत्मा के विकास के विभिन्न चरण हैं, लेकिन अंतिम अवस्था में सब कुछ विलीन हो जाता है और केवल एक अनंत अस्तित्व शेष रह जाता है। उनके शिष्य विस्मित थे और उन्होंने मुनि से इस अवस्था को प्राप्त करने का मार्ग जानने की प्रार्थना की। मुनि भृगु ने उन्हें बताया कि यह अवस्था कठोर साधना, त्याग और मन की पूर्ण शांति के माध्यम से ही संभव है। यक्षिणी का अंतिम दर्शन। कुछ समय बाद जब मुनि अपने अंतिम ध्यान में लीन थे, यक्षिणी ने एक बार फिर प्रकट होकर कहा, हे मुनिवर, आपने न केवल स्वयं को बल्कि अपने शिष्यों और मानवता को भी उस सत्य की दिशा दिखाई है जिसे प्राप्त करने के लिए जन्म जन्मांतर की साधना करनी पड़ती है। अब समय आ गया है कि आप इस संसार को अलविदा कहें और अपने सत्य स्वरूप में विलीन हो जाएं। मुनि भृगु ने यक्षिणी को प्रणाम किया और कहा, हे देवी, आपके आशीर्वाद और मार्गदर्शन के बिना यह संभव नहीं था। आपने मुझे माया, मोक्ष और परम शांति का बोध कराकर मुझे सच्चे आत्मज्ञान की ओर अग्रसर किया। मैं सदैव आपका आभारी रहूंगा। मुनि का समाधि में विलीन होना। इसके बाद मुनि भृगु ने अपने सभी शिष्यों को अंतिम आशीर्वाद दिया और उन्हें अपने अनुभवों के आधार पर आत्मज्ञान की साधना में लगने का निर्देश दिया। उन्होंने अपने शरीर को छोड़ने का निश्चय किया और समाधि की स्थिति में प्रवेश किया। धीरे धीरे उनका शरीर शून्य में विलीन हो गया और वे अनंत में समा गए। यक्षिणी ने मुनि की समाधि को आशीर्वाद दिया और कहा, हे भृगु, तुम्हारा जीवन इस संसार में सदैव एक ज्योति के रूप में रहेगा जो हर साधक को सत्य के मार्ग पर प्रेरित करेगा। मुनि भृगु की शिक्षाओं की विरासत। मुनि भृगु के शिष्यों ने उनकी शिक्षाओं को आत्मसात किया और अपने अपने जीवन में उसका प्रचार प्रसार किया। उन्होंने यक्षिणी द्वारा सिखाए गए सत्य, माया और मोक्ष के ज्ञान को पूरे संसार में फैलाया ताकि लोग माया के बंधनों को समझ सकें और आत्मज्ञान की दिशा में प्रेरित हों। कथा का अंतिम निष्कर्ष। यक्षिणी और मुनि भृगु की इस कहानी का अंतिम संदेश यह है कि आत्मज्ञान प्राप्त करना ही जीवन का सबसे उच्चतम लक्ष्य है। माया, मोक्ष और अंततः परम शांति को अनुभव करने का मार्ग साधना, विनम्रता और अपने भीतर के सत्य की खोज में ही निहित है। ये कहानी हमें ये भी सिखाती है कि सच्चा ज्ञान स्वयं के अस्तित्व को विलीन करने में है, जहां अहंकार और इच्छा का लोप हो जाता है। मुनि भृगु की इस कथा से यह संदेश मिलता है कि ज्ञान प्राप्त करने की यात्रा कभी समाप्त नहीं होती, बल्कि यह एक अनंत यात्रा है जो सभी साधकों को अपने वास्तविक स्वरूप की ओर ले जाती।